Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में समझेंगे question number five, find the least number of four digits which is a perfect square. तो हमें फाइंड करना है वह least number of four digits जो perfect square होता है। तो अब बताइए सबसे छोटी नंबर फोर डिजिट का क्या होता है, सबसे पहले ये निकालना पड़ेगा। उसके बाद जो छोटी नंबर होगी वो यदि perfect square नहीं होती है तो या तो कुछ इसमें ऐड करना होगा या फिर सेपरेट करना होगा। तो चलिए पहले यहाँ पर हम सॉल्व करते हैं। तो we know that we know that the least number of least number of four digits is least number of four digits is one thousand. One thousand ही क्या है, फोर digits का सबसे least number है। लेकिन हमें क्या करना है, perfect square भी तो निकालना है। फोर डिजिट का least number होना चाहिए लेकिन perfect square भी होना चाहिए। तो this is not a perfect square. तो हमें क्या करना पड़ेगा कि वन थाउजेंड को perfect square बनाना पड़ेगा। और इसको perfect square बनाने के लिए दो तरीके हैं, या तो हम कुछ इसमें से इसमें ऐड कर सकते हैं या कुछ इसमें से सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। लेकिन हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये थ्री डिजिट का नंबर हो जाएगा, क्योंकि बिल्कुल ही ये थ्री डिजिट एंड फोर डिजिट के एकदम वर्ज पर है। तो इसमें से कुछ भी माइनस करेंगे तो तुरंत वो थ्री डिजिट का हो जाएगा, क्योंकि वन थाउजेंड में से यदि वन माइनस करेंगे तो मिल जाएगा नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन, जो कि थ्री डिजिट का नंबर है। तो इसीलिए हम सब्ट्रैक्ट करके नहीं निकालेंगे, बल्कि इसमें कुछ ऐड करके निकालेंगे, इसको इसमें कुछ ऐड करेंगे जिससे कि ये perfect square बन जाएगा। तो सबसे least number कुछ ऐड करके इसमें बनाएंगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो पहले हम इसका जैसे यूजुअली यूजुअली जैसे निकालते हैं हम लोग डिवीजन मेथड से, वैसे ही आगे बढ़ेंगे। ये हो गया वन थाउजेंड और इसका हम निकालेंगे डिवीजन मेथड। देखिए दो पेयर बन गया, यहाँ बना गया। अब ये टेन में ले जाएंगे तो थ्री से जाएगा पहले, तो three plus three, three three जा नाइन, बच गया वन और ये हो गया हंड्रेड और थ्री थ्री हो गया सिक्स। अब ये यहाँ से देखिए एक बार में जाएगा, लेकिन हम लास्ट भी बार ले जा रहे हैं ना, हमें कुछ ऐड करके लाना है, तो इसमें हम दो बार ले जाएंगे। मैंने हमेशा लास्ट में क्या करिए, एक बार अधिक ले जाइए ताकि इससे बड़ा नंबर आ जाए यहाँ पर, मैंने कि जस्ट बड़ा नंबर आना चाहिए, ये नहीं कि खूब बड़ा नंबर आ जाए। इसमें मान लीजिए दो से ले जा रहे हैं हम, यहाँ पे चार से नहीं ले जा सकते आप, चार से ले जाएंगे गलत हो जाएगा। तो यहाँ से टू टू जा फोर एंड टू सिक्स जा ट्वेल्व, 124 आ गया। अब यहाँ पर आपको देखना है कि ये जो 100 है, इस 100 से 124 कितना बड़ा है, मीन्स 100 में आप कितना ऐड करोगे कि 124 आ जाएगा, तभी तो रिमाइंडर जीरो आएगा। रिमाइंडर जीरो आने के लिए क्या होना पड़ेगा, इस 100 में कितना ऐड करेंगे कि 124 आ जाए, और जितना ऐड करेंगे उतना ही ऐड करना पड़ेगा इस नंबर में भी, मीन्स एक्स ही ऐड करना पड़ेगा इसमें भी, ताकि ये रिमाइंडर जीरो आ जाए। ठीक है, तो यहीं पर समझ में आ जाएगा बिल्कुल। तो सो यहाँ पर दिख रहा है बिल्कुल कि 100 प्लस एक्स क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए 124 के लिए। किस लिए होना चाहिए, ये जब इक्वल होगा तभी ये परफेक्टली क्या होगा, perfect square होगा, यहाँ पर बनेगा। मीन्स एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, 124 में से माइनस करेंगे 100, इधर से ट्रांसपोज कर दीजिए, ये मिल गया हमें कितना 24। मीन्स एक्स बराबर 24 हो गया। क्लियरली हमें 24 क्या करना पड़ेगा, इसमें ऐड करना पड़ेगा। तो लिख सकते हैं डायरेक्टली यहाँ पर कि hence the perfect square of, perfect square of, sorry ऐसे मत लिखिए, इसको लिखिए इसी तरीके से कि the least number of, the least number of four digits which is a perfect square, which is a perfect square is क्या होगा, 24 को ये जो 24 आया है उसको ऐड करना पड़ेगा 1000 में, तो 1024 हो जाएगा। और this is the least number of four digits which is a perfect square. तो यहाँ पर हम लोग ऐड करके लाए हैं और बिल्कुल ही ऐड करके ही लाना पड़ेगा क्योंकि हमें 4 डिजिट का नंबर ही बनाए रखना है। हम इससे सेपरेट करके भी ला सकते हैं, ठीक है, लेकिन सेपरेट करके नहीं लाना क्योंकि 3 डिजिट का नंबर बन जाएगा वो, और that would be wrong. So आपको समझ में आ गया होगा क्या करना है यहाँ पर। तो एक लाइक जरूर करिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। And thank you so much यदि आप कमेंट कर देंगे तो, एंड बाय।